अगर आप खुद ही देखें, स्वामी राम के बारे में पढ़ें तो एक अद्भुत व्यक्तित्व के आदमी थे और आज की तारीख में जो उन्होंने बोला उस ज़माने में वो हमको दिखता है। इसलिए प्रत्यक्षम किम प्रमाणम की बात है कि जो उन्होंने बोला वो करके दिखा दिया। स्वामी राम himalayaninstitute, और अगर आप अमेरिका का उनका इंस्टीट्यूट देखें तो himalayaninstitute इन पेंसिल्वानिया, ऐसे मिनेसोटा में भी है। लेकिन स्वामी राम से मेरे तो बड़े अच्छे संबंध रहे हैं। 1996 के आसपास उन्होंने देह त्याग किया था। लेकिन स्वामी राम के बारे में शायद कुछ चीज़ें लोग जानते नहीं हैं कि वो एक योगी थे, हठ योगी थे, और उनका एक ध्येय था कि क्या योग से हम can we treat the cancer by yoga, ऐसा मेरा मानना है। उस पर उन्होंने काफ़ी काम किया, ऐसा मेरा मानना है। और जो भी मैंने उनकी किताबें पढ़ी और उनके सानिध्य में रहा कि उन्होंने वर्क किया मॉलिकुलर एनर्जी या सेलुलर एनर्जी, कि शरीर जो है वो डिफरेंट सेल से बना है और ये सेल हैं जैसे बैटरी के सेल होते हैं, ये शरीर के सेल हैं और ये एनर्जी का एक सोर्स है और यही शरीर को चलाता है। तो उन्होंने कहा जब इसमें एनर्जी है तो how to control that energy, how to control that molecular energy, how to control that biological energy. आप कभी जब देखिए कि आप वजन उठाते हैं तो what happens, आप अपने पूरी शरीर की एनर्जी आपके हाथों में डालते हैं, या आप गोल्फ की शॉट मार रहे हैं या हॉकी का शॉट मार रहे हैं तो पूरे शरीर की एनर्जी जो है, जो हॉकी है उसके अग्रभाग में चली जाती है कि वहाँ से आप मार के एक अच्छा, तो क्या है, it's a question of transfer of energy to a particular point. तो उन्होंने कहा जब हम हर गेम में ऐसा होता है तो शरीर के साथ ऐसा क्यों नहीं कर सकते? क्या हम अपने पूरे शरीर की एनर्जी एक पॉइंट पर ट्रांसफ़र कर सकते हैं? उस पर उन्होंने काम किया। अब उसका एडवांटेज आप देखिए कि मान लो कि आपके शरीर में किसी एक जगह पर कैंसर है और आप उस कैंसर को ट्रीट करना चाहते हैं, और अगर आपने योगाभ्यास से ये एक तरह से अपने शरीर की टोनिंग कर ली है कि आप उस एनर्जी को ट्रांसफ़र कर सकते हैं, तो you can transfer that energy to a particular point where the cancer is there and you can burn the cancer.
आप उस कैंसर को शरीर के अंदर बिना दवाई लिए जला सकते हैं। ये एक स्वामी राम की एक फिलॉसफी थी और इसके ऊपर इलस्ट्रेटिवली धर्मयुग में कई जगह आर्टिकल आए हैं। तो उनकी तीन चीज़ें कही जाती हैं। पहली चीज़ तो ये थी कि जब उन्होंने इस पे एक्सपेरिमेंट किया तो उन्होंने तीन चीज़ें अपने डेवलप करी। मैं उन तीनों चीज़ों के बारे में बताऊंगा, लेकिन उससे पहले मैं आपको एक चीज़ और ज़रूर कहना चाहता हूँ कि योगी लोगों को ध्यान में रखते हुए अमेरिकन्स ने सोचा कि ये हो क्या रहा है हिंदुस्तान में। तो एक वहाँ पर ऑर्गेनाइजेशन है एनजीओ टाइप की, उसका नाम है मैनिंगर फाउंडेशन। उन्होंने क्या किया, वहाँ से बैटरी ऑपरेटेड इक्विपमेंट लेके, टेस्टिंग इक्विपमेंट लेके rishikesh आ गए और rishikesh के सारे योगियों से मिले कि भाई हम आपकी बॉडी के ऊपर थोड़े एक्सपेरिमेंट करना चाहते हैं। और यहाँ पर एक बात मैं कहूँ कि rishikesh के सारे योगियों ने ना बोल दिया कि हम अपने शरीर पर किसी तरह का एक्सपेरिमेंट नहीं कर दें, करने देंगे। सिर्फ एक आदमी सामने आया, वो थे स्वामी राम। तो मैं तो कहता हूँ तो rishikesh की नाक रहे। जब स्वामी राम ने अपने शरीर को ऑफर किया कि you can carry out the experiment, तो पहला एक्सपेरिमेंट ये था कि उनके दोनों हाथ में टेम्परेचर रिकॉर्डर लगा दी, लगाए गए और दोनों हाथ में जो है जब टेम्परेचर रिकॉर्डर लग गया और उन्होंने बोला कि एक हाथ में पानी रख दो, तो उन्होंने दोनों हाथ के टेम्परेचर में इतना वेरिएशन डाला कि एक हाथ के जो हथेली है उसे जो पानी था वो भाप बन के उड़ गया। तो अंदाज़ा है कि लगा लो कि एक का टेम्परेचर उन्होंने बढ़ाते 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 इतना बढ़ा दिया कि और दूसरे का नॉर्मल 98.4। तो उन्होंने क्या है कि कुछ शरीर की एनर्जी जो है राइट पाम में डाल दी और लेफ्ट पाम को आइडियल रहने दिया। तो ये एक एक्सपेरिमेंट है कि मानो कि आपके राइट साइड में कहीं कैंसर है तो you can burn that cancer with that heat. दूसरा उन्होंने क्या किया, जब उनके ये ईसीजी की रिकॉर्डिंग हुई तो ईसीजी की रिकॉर्डिंग में जैसे हार्ट और पल्स होती हैं कि भाई वन ट्वेंटी बाई एटी का जो बीपी होता है और 80 की पल्स होती है, तो उन्होंने पल्स रेट बढ़ाना, बढ़ाना शुरू किया। जो 80 का पल्स रेट नॉर्मल होता है वो 180 तक ले गए और फिर वापस 80 तक ले आए, रिकॉर्डेड है। इसी तरह उनका ब्लड प्रेशर था, भाई 120 का 130 क्या 40 क्या गया, तो 200 क्या 250 क्या 300 तक क्या 350 लेके फिर वो 120 भी ले आए। सब everything is recorded by Menninger Foundation.
घड़ी के कांटे को दूर से उसको घुमाने का, this was also experiment. तो ये स्वामी राम की एक तरह से मैं ऐसा मानता हूँ रिकॉर्डेड चीज़ें हैं और धर्मयुग और, अ, इलस्ट्रेटेड वीकली में इसका जिक्र है। और जि-, जि-, जिन लोगों ने ये आर्टिकल लिखा, I think या तो वो, अ, टी एन कॉल थे या डी पी धर थे, जो कि एक रशिया में हमारे एम्बेसडर है और एक अमेरिका में, मुझे ध्यान नहीं है, पर उन दोनों में से एक था कोई, एंड जिसने मेंशन किया कि भाई मैं, हम्म, पेंसिल्वानिया में I have been travelling with the Swami ji and sitting on the rear seat, we talked on that. तो इस तरह के स्वामी, आप ये देखिए कि हिंदुस्तान के पहले स्वामी हैं स्वामी राम, जिनको शंकराचार्य बना दिया गया था और वो शंकराचार्य की गद्दी छोड़ के वापस अपने काम में आ गए। ऐसा कोई कर सकता है?